नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल मूव ऑन Study में। आज मैं आप लोगों के सामने झारखंड बोर्ड झारखंड बोर्ड के द्वारा प्रोजेक्ट रेल के तहत, प्रोजेक्ट रेल के तहत प्री बोर्ड की एग्जामिनेशन करवाया गया, जो फ्रेंड्स काफ़ी महत्वपूर्ण था। तो फ्रेंड्स ये टर्म टू के लिए क्वेश्चन है जो काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए। यानी फ्रेंड्स आप लोग को जो मार्च अप्रैल में जो फाइनल एग्जामिनेशन होगा तो उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए मैं फ्रेंड्स आप लोग के लिए आज Political Science का क्वेश्चन लेके आया हूँ जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखिए, मैं क्वेश्चन के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी दूंगा ताकि आप लोग को अपकमिंग एग्जाम के लिए फ़ायदा दे सके। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन is now. तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप लोग पहला क्वेश्चन क्या लिख रहा है, Bharat ke uttar purv में, में सात बहनें कौन है। सबसे पहले यहाँ से आप लोग ध्यान रखिए, Bharat ke uttar purv में कुल कितना स्टेट है फ्रेंड्स, कुल सात है, यानी कि याद रखेंगे आप लोग। यानी कि देखिए अगर भारत का आप लोग मानचित्र बनाते हैं तो याद रखिए जो उत्तर पूर्व होता है, यानी देखिए मैं एक मैप के द्वारा लाया हूँ, उसे ध्यान से समझेंगे आप लोग। देखिए ये है फ्रेंड्स आप लोग का देखिए पूर्वोत्तर राज्य, यानी कि सबसे पहले देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, देख सकते हैं आप लोग मैप के द्वारा मैं लाया हूँ। देखिए ये हमारा प्यारा देश भारत है। अब इसी में देखिए फ्रेंड्स ये आपका जो होता है उत्तर पूर्वी है या उत्तर पूर्वी है, तो उत्तर पूर्वी राज्य है। देखिए कौन कौन है, सबसे पहले उत्तर पूर्वी में अगर आते हैं तो सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश आता है। कौन सा फ्रेंड्स आता है? अरुणाचल प्रदेश। उसके नीचे आता है नागालैंड, फिर आता है मणिपुर, मिजोरम। अगर आप इसे याद नहीं कर पा रहे तो उसके लिए भी मैं एक आप लोग के सामने ट्रिक लाया हूँ। तो अगर ऊपर से याद करें तो इसके लिए एक ही ट्रिक याद करना होगा, आना मामी। इसे आप लोग याद कर सकते हैं, आना मामी। आप लोग दो बार बोलिए याद हो जाएगा, आना मामी। आस हो गया फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश, नास हो गया नागालैंड, मास हो गया मणिपुर और मीस हो गया मिजोरम। यानी कि साउथ से नॉर्थ तक, सॉरी नॉर्थ से साउथ तक, यानी उत्तर से दक्षिण तक चार आप लोग यहाँ पे राज्य याद हो गए, आना मामी। अब देखिए यहाँ पे चलते हैं तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले त्रिपुरा है, त्रिपुरा के बगल में क्या है, मेघालय है। अब बीचों बीच असम है। असम एक ऐसा स्टेट है जो पूर्वोत्तर राज्य में सभी अपने पड़ोसी राज्यों को स्पर्श करता है, तो ये आप लोग याद कर सकते हैं। यानी आप लोग देख लीजिए सातों राज्य कौन कौन से, काफ़ी इंपॉर्टेंस है। अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, असम, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। अगर क्वेश्चन आएगा इसकी घोषणा कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में ज्योति प्रसाद के द्वारा भारत के उत्तर पूर्व सात बहन का नाम दिया गया था। अगर इसमें बोले कितना स्टेट है तो सात है, और एक, एक ऐसा स्टेट है जो इसमें बहन के रूप में नहीं आता, उन्हें भाई उसको बोलते हैं, वह सिक्किम है। क्लियर फ्रेंड्स? तो देखिए सिक्किम आपका यहाँ पे आता है, क्लियर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आप लोग को एक क्वेश्चन से मैं इतना बताने का प्रयास किया था, यानी फ्रेंड्स आप लोग के सामने जो पहला क्वेश्चन था भारत के उत्तर पूर्वी में सात बहनें कौन कौन से, तो मैं सभी बता दिया हूँ, ठीक है। नेक्स्ट, नागालैंड कब राज्य बना, तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे नागालैंड, नागालैंड की राजधानी आपका है कोहिमा, जो कि एक स्टेट के रूप में आपका आया है एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को आया था, एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को आया। अब देखिए एक दिसंबर को हम लोग नागालैंड दिवस भी मनाते हैं, एक दिसंबर को नागालैंड दिवस भी हम लोग मनाते हैं। और नागालैंड आपका जो है यह अरुणाचल प्रदेश के नीचे है, यानी अरुणाचल प्रदेश के साउथ में है।
एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब के विभाजन से कौन सा नया राज्य बना? तो फ्रेंड्स इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताऊंगा, सुन लेंगे आप लोग। उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब के विभाजन से कौन सा राज्य बना? तो सबसे पहले इसका जो राइट आंसर होगा हरियाणा। हरियाणा यानी कि पंजाब के अलग होने से क्या बना? हरियाणा। हरियाणा। अब मैं इसके बारे में कुछ बताता हूँ। सबसे पहले याद रखिएगा, पंजाब हरियाणा की सीमाओं को विभाजित करने तथा स्थापित करने के लिए भारत सरकार ने तेईस अप्रैल, ध्यान से सुनेंगे फ्रेंड्स, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को न्यायमूर्ति जेसी शाह, यानी फ्रेंड जेसी शाह या जिसे शाह आयोग भी कहते हैं, जेसी शाह के आयोग में एक स्थापना किया था। यानी अगर क्वेश्चन आता है कि पंजाब से हरियाणा का जो गठन हुआ था किस आयोग के तहत हुआ था, तो आप लोग लिख सकते हैं शाह आयोग के तहत। किस तहत, किस तहत हुआ था फ्रेंड्स? शाह आयोग के तहत आपका हरियाणा राज्य का विघटन हुआ था पंजाब से। क्लियर है, इसे आप लोग याद कर सकते हैं। और ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। एग्जैक्टली डेट बोलेगा तो तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। क्लियर है, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा अस्तित्व में आया। क्लियर है, कौन सा आयोग से संबंधित है? शाह आयोग। क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स, शाह आयोग कब आया? तो उन्नीस सौ छियासठ से। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ उनसठ में राजगोपालाचारी ने कौन सी पार्टी बनाई थी? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। तो उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ में राजगोपालाचारी यानी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने एक पार्टी बनाया था जिसका नाम है, यानी उस पार्टी का नाम फ्रेंड्स याद रखेंगे आप लोग, स्वतंत्र पार्टी। यानी कि स्वतंत्र पार्टी आपका बना था किसके द्वारा? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के द्वारा। कब बना था? तो उन्नीस सौ उनसठ में। अगर एग्जैक्टली डेट पूछता तो याद कर सकते हैं आप लोग, चार जून उन्नीस सौ उनसठ को बना था। चार जून उन्नीस सौ उनसठ को बना था। क्लियर है? स्व-, स्वतंत्र पार्टी, स्वतंत्र पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया था? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के द्वारा। कब किया गया था? चार जून उन्नीस सौ उनसठ को। क्लियर है? एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, Bharat के दो राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के नाम लिखे। तो मैं आप लोग को यहाँ पे बताना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन लिख रहा है फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा है, दो राष्ट्रीय राजनीतिक दल। तो याद रखेंगे भारत में वर्तमान समय कुल आठ राजनीतिक दल है। कुल आठ राजनीतिक दल है जो राष्ट्रीय जिसको मान्यता प्राप्त है, यानी कुल आठ है, जिसमें दो का पूछा तो आप लोग लिख सकते हैं पहला बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी, और दूसरा लिख सकते हैं आप लोग INC Indian National Congress. Clear है? और सबसे ओल्ड अगर बोलता है भारत का सबसे पुराना पार्टी कौन सा है, तो आईएनसी, जो इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में हुआ था, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में। अब बीजेपी का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ अस्सी में। क्लियर है? तो ये दो आपका राष्ट्रीय पार्टी है। इसके साथ साथ एक और मैं बात बता देता हूँ, तीसरा और आठवां जो अभी वर्तमान में न्यू है तो एनपीपी है, नेशनल पीपुल्स पार्टी है। इसका चुनाव चिन्ह फ्रेंड्स पुस्तक छाप यानी बुक छाप है। क्लियर है? ऐसे दो हज़ार उन्नीस में राष्ट्रीय पार्टी का मान्यता मिला। इसके साथ साथ आप लोग बहुजन समाज पार्टी भी याद कर सकते हैं, फिर भाकपा भी याद कर सकते हैं, एनसीपी भी याद कर सकते हैं। क्लियर है? तो भारत में कुल आठ अभी राष्ट्रीय पार्टी है।
एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, तो मैं आप लोग के जी बिल्कुल फ्रेंड्स, अब देखिए आप लोग के सामने नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिख रहा है उसके बारे में बताने जा रहा। तो फ्रेंड्स देखिए क्वेश्चन ये बोल रहा है आप लोग के सामने, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन किस वर्ष और कहाँ हुआ? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये आप लोग का फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन से पूछा जाएगा। सबसे पहले जानिए गुटनिरपेक्ष सम्मेलन को बोलते हैं नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, यानी N A M, non alignment movement movement, जिसकी स्थापना देखिए बोल रहा ना किस वर्ष हुआ और कहाँ हुआ था। तो देखिए इसके बारे में पूरे डिपली के साथ बताता हूँ। सबसे पहले आप लोग ध्यान से सुनेंगे, गुटनिरपेक्ष सम्मेलन, फ्रेंड्स ध्यान से सुनेंगे, गुटनिरपेक्ष जो आंदोलन है इसका पहला सम्मेलन जो हुआ था 1961 में हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड्स? 1961 में हुआ था। अब देखिए इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताता हूँ। इसका 1961 में हुआ था, अगर बोले कहाँ पे हुआ था तो बेलग्रेड में हुआ था, बेलग्रेड में हुआ था। क्लियर है, इसे याद रखेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है इसमें, ये तो आप लोग जान गए उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था, कहाँ पे हुआ था? बेलग्रेड में हुआ था। लेकिन ध्यान रखिए इसमें जब पहला जब सम्मेलन हुआ था ना तो उसमें कुल 25 देश शामिल हुआ था। कुल कितना देश पार्टिसिपेट किया था? 25 देश शामिल हुआ था। क्लियर है। अगर क्वेश्चन आता है गुटनिरपेक्ष गुटनिरपेक्ष आंदोलन होता क्या या फिर ये है क्या, तो देखिए यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, या फिर लिख सकते हैं गुटनिरपेक्ष जो है एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। यह आंदोलन भारत के यह आंदोलन भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, फिर मिस्र के पूर्व राष्ट्रपति गमाल अब्दुल नासर और युगोस्लाविया के राष्ट्रपति ब्राज टीटो ने शुरू किया था। यानी कि कुल वैसे तो फ्रेंड्स पांच पांच राष्ट्रों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने मिलकर इस इस आंदोलन को शुरुआत किया था। तो इतना आप लोग इसके बारे में याद कर सकते हैं। फिर से मैं बताता हूँ, देखिए गुटनिरपेक्ष सम्मेलन, इसे एन ए एम कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? एन ए एम, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट। इसकी स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? बेलग्रेड में हुआ था। क्लियर है। अगर क्वेश्चन आता है अभी वर्तमान समय में कुल कितने देश है गुटनिरपेक्ष सम्मेलन में, तो अभी वर्तमान समय में कुल 120 देश है। क्लियर है। अब शुरू टाइम कितना थे? तो 25 देते हैं। अब 25 में से याद रखेंगे पांच देश ने मिलकर इसका स्थापना किया था। क्लियर है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, सह जांच आयोग क्या है? सह जांच आयोग क्या है? तो देखिए यहाँ पे दो कंडीशन आता है। एक सह जांच आयोग का संबंध आपका पंजाब हरियाणा से है, लेकिन यहाँ पे देखिए वह सह आयोग होता है, लेकिन यहाँ पे जांच है। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंस फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों के सामने देखिए गौर से देखिए, यहाँ पे क्या लिखा है? जांच आयोग, यानी कि अगर सह जांच आयोग बोलेगा तो उसका संबंध जो होता है वह आपातकाल से है, जिसका गठन 1977 में किया गया था। यानी सह जांच आयोग का गठन 1977 में किया गया था। इसे आप लोग याद कर लीजिए। इसका गठन जो हुआ था 1977 में किया गया था। अगर बोलता किसके द्वारा किया गया था तो जनता पार्टी के सरकार के द्वारा किया गया था, जो कि सह आयोग जो है ना उस समय के न्यायाधीश न्यायाधीश जेसी शाह जेसी शाह की अध्यक्षता में किया गया था। ठीक है। अब ये जो आयोग है ना इसका संबंध आपका आपातकालीन से होता है, यानी 1975 में जो आपातकाल लगा था ना उसी को चेक करने के लिए, जांच करने के लिए सह आयोग का गठन किया गया था। क्लियर है।
तो अब देखिए अगर क्वेश्चन आता आपातकाल, तो भारत में अब तक देखिए आपातकाल सबसे पहले तीन प्रकार के आपातकाल होते हैं। आर्टिकल नंबर तीन सौ बावन से एक होता है, तीन सौ छप्पन से एक होता है, तीन सौ साठ से। तो तीन सौ बावन से जो होते हैं उसे बोलते हैं राष्ट्रीय आपातकाल। तो राष्ट्रीय आपातकाल भारत में केवल एक बार लगा, वो भी लगा था इक्कीस महीना के लिए। और कब लगा था तो इसे आप लोगों को पता होगा, यानी फ्रेंड्स उन्नीस सौ पचहत्तर में लगा था। तो उसी को जांच के लिए, उसी की जांच के लिए उन्नीस सौ सतहत्तर में सहा जांच आयोग का गठन किया गया था। क्लियर है। अब आते हैं उन्नीस सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन, आर्टिकल तीन सौ छप्पन सबसे पहले राष्ट्रपति शासन के बारे में बताता है, राष्ट्रपति शासन जो कि प्रत्येक राज्यों में लगता है। क्लियर है। अब आता है आर्टिकल नंबर तीन सौ साठ। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे तीन सौ साठ जो होता है ना वह वित्तीय आपातकाल होता है। अगर क्वेश्चन बोलेगा वित्तीय आपातकाल से क्या समझते हैं, तो वित्तीय आपातकाल आज तक पूरे कभी देश में नहीं लगा, तो इतना आप लोग याद कर सकते हैं बिल्कुल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ता हूँ जो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। तो ये था आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो मैं पूरे बताने का प्रयास किया हूँ। अगर कहीं कंफ्यूजन हुआ होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। क्लियर है। तो चलिए फ्रेंड्स अब सेक्शन नंबर बी की ओर चलते हैं जो कि शॉर्ट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले क्वेश्चन इसमें क्या लिख रहा है देखिए, डब्ल्यू टी ओ क्या है, डब्ल्यू टी ओ क्या है, यानी इसका फुल फॉर्म सबसे पहले जानेंगे। डब्ल्यू से होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन। अब देखिए सबसे पहले देखिए याद रखेंगे भारत भी इसका हिस्सा है। तो देखिए विश्व व्यापार संगठन है तो सबसे पहले आप लोग लिख सकते हैं यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। विश्व व्यापार संगठन क्या है, तो यह एक प्रकार का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। अब बोले किस टाइप का है, तो जो विश्व व्यापार के लिए, जो विश्व व्यापार के नियम बनाता है, यानी कि W two A, W two A, W T O एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो विश्व व्यापार के नियम के लिए बनाता है। क्लियर है। अगर क्वेश्चन आता है इसकी स्थापना कब हुआ था, तो फ्रेंड्स आप लोग याद कर सकते हैं इसकी स्थापना जो हुआ था यानी डब्ल्यू टी ओ का जो स्थापना हुआ था एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ पचपन, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। क्लियर है। अब बोले किसके स्थान पे हुआ था, तो गैट के स्थान पे हुआ था, यानी G A double T, GATT के स्थान पे आपका डब्ल्यू टी ओ का स्थापना हुआ था। क्लियर है। अगर क्वेश्चन ये भी आप लोग आता है, इंटरनली पूछ देता है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, यानी मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय फ्रेंड्स वो है ना तो जिनेवा है, यानी इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, जिनेवा है, जिनेवा। क्लियर है। और लास्ट में इसमें क्वेश्चन पूछता है कि डब्ल्यू टी ओ में कुल कितने सदस्य हैं, तो फ्रेंड्स आप लोग याद कर सकते हैं इसमें कुल एक सौ चौंसठ सदस्य हैं। ठीक है। लेकिन लास्ट में अगर क्वेश्चन ये भी पूछता है कि इसमें कुल कितने भाषा होते हैं, यानी इसमें कुल कितने भाषा का यूज किया था, तो इसमें कुल तीन भाषा का प्रयोग किया था। तीनों भाषा में बता रहा हूँ। सबसे पहले ई से इंग्लिश, क्लियर है, एफ से हो जाएगा फ्रेंच और एस से हो गया आपका स्पेनिश, यानी कि E F S, E F S, E F S या फिर एस एफ ई भी बोल सकते हैं, स्वेफ याद जैसे आप याद कर सकते हैं, यानी इंग्लिश, फ्रेंच और स्वीडिश। चलिए नेक्स्ट, आसियान के चार प्रमुख उद्देश्यों को लिखें। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ आसियान होता क्या। देखिए आसियान, आसियान के बारे में देखिए कुछ लाया फिगर, उसके माध्यम से आप लोग देख सकते हैं। देखिए नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के बारे में था ये। देखिए नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो कि 1961 में जिसका स्थापना हुआ था, ठीक है। तो देखिए इसके बारे में मैं लाया हूँ, जब फर्स्ट टाइम जो स्थापना हुआ था तो कुल पाँच देश के जो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री शामिल थे वो देख सकते हैं आप लोग। पहला थे इजिप्ट के, अगर क्वेश्चन को किस किस देश के शामिल थे तो देखिए एक इजिप्ट के थे, घाना के थे, इंडिया के थे, इंडोनेशिया के थे और इसके साथ साथ युगोस्लाविया के थे। क्लियर है। तो ये पाँच राष्ट्रों के नेता लोग शामिल थे। अब देख सकते हैं नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट होता क्या है, देख सकते हैं। सबसे पहले नॉन अलाइनमेंट देखिए समझिए, सबसे पहले फ्रेंड्स याद रखेंगे जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था ना, तो देखिए यहाँ पे आपका था यूएसए, यानी कि हम लोग जानते हैं यूनाइटेड स्टेट, यानी कि यूएसए अमेरिका, क्लियर है। और इसके साथ यूनाइटेड स्टेट अमेरिका। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे आता है फ्रेंड्स यूरोप, यानी यहीं पे आप लोग का आता है यूएसएसआर, जिसे हम लोग बोलते हैं रसिया भी, क्लियर है ना। ये दोनों के बीच देखिए यूएसएसआर आपका ना, यूएसएसआर आपका एक समाजवादी, यानी कि इसका जो अर्थव्यवस्था एक समाजवाद है, यानी कि समाजवाद अर्थव्यवस्था, क्लियर है। इसके साथ साथ देखिए यूएसए का जो अर्थव्यवस्था हुआ पूंजीवाद है, तो ये दोनों के बीच में, यानी ये दोनों के बीच में काफ़ी अनबन हो गया था, ये दोनों के बीच में समाजवाद से और पूंजीवाद से काफ़ी अनबन हो गया था, जिसमें जिसकी वजह से जिसकी वजह से दोनों के बीच में कहर स्टार्ट हो गया था। लेकिन ये दोनों लड़ाई नहीं करते, केवल ही नाम का था। यह जो स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स आप लोग याद रखिएगा वह उन्नीस सौ, यानी यह जो लड़ाई स्टार्ट हुआ था 1945 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन इक्यानवे के बीच चला था, जो काफ़ी अब तक के सबसे लंबे समय तक के लिए माना जाता है। क्लियर है। तो देखिए इसमें आप लोग ये भी याद रख सकते हैं, इसमें दो तीन पॉइंट्स मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे। तो देखिए इसमें यहाँ वाले जो सदस्य थे इसका नाम रखा गया नाटो, यानी अमेरिका के सेना के नाम रखा गया नाटो, और इसका नाम रखा गया वार्सा। तो वार्सा पैक्ट का स्थापना हुआ था 1955 में। कब हुआ था? 1955 में। और नाटो का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनचास में। क्लियर है। लेकिन इसी बीच में, इसी बीच में देखिए अमेरिका वाला सेना चाह रहे थे कि अमेरिका के राष्ट्रपति सब चाह रहे थे कि भारत को शामिल करने के लिए, और वो चाह रहे थे अपने तरफ से यूएसएसआर, लेकिन भारत के हो गए, इंडोनेशिया के हो गए, म्यांमार के, ये सब किसी में शामिल नहीं हो गए। तो वही सब मिलकर एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाए जिसे बोलते हैं एनएएम, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये एनएएम देश है, क्लियर है। तो एनएएम में कुल अभी आपका 120 देश है, इसे याद कर सकते हैं। देख लीजिए कौन कौन है बीच वाले हैं, क्लियर है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलता हूँ मैं। देखिए आसियान था, तो फ्रेंड्स आसियान को समझने से पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आप लोग ये देखिए, ये हमारा प्यारा देश भारत का मानचित्र है, क्लियर है। तो देखिए आसियान का पहले आप लोग फुल फॉर्म जानिए। आसियान देखिए ए एस ई एन, तो आसियान अगर देखें ना तो यहाँ पे आता है साउथ ईस्ट। तो देखिए साउथ ईस्ट में जितने कंट्री आते हैं, साउथ ईस्ट में जितने कंट्री आते हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं आसियान कंट्री। तो देखिए ये आपका एशिया है। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स ये भारत है, ये चाइना है। अब देखिए ये एशिया है, इसी के सदस्य को आसियान बोलते हैं। और सबसे नीचे यहाँ पे क्या ऑस्ट्रेलिया है। तो देखिए आसियान में कुल कितने सदस्य हैं, तो कुल दस सदस्य हैं। अब देखिए दसों सदस्य का नाम बताता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स म्यांमार है, म्यांमार के सामने कौन है, वियतनाम, फिर लाओस है, थाईलैंड, कंबोडिया, फिलीपींस, ब्रुनेई, उसके साथ साथ देखिए मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया, यानी ये आपका कुल आसियान का सदस्य है। तो देखिए आसियान का जो गठन हुआ था, आसियान का जो गठन हुआ था फ्रेंड्स याद कर सकते हैं आप लोग, आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था, आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। क्लियर है। अब इसका जो हेडक्वार्टर है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। क्लियर है। अब उसके साथ साथ याद रखेंगे फ्रेंड्स, इसमें कुल अभी वर्तमान में कुल दस देश हैं और दसों देश में बता दिया हूँ। क्लियर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ता हूँ। तो देखते हूँ, मैं सब क्वेश्चन बताऊंगा, लेकिन थोड़ा वेट करना पड़ेगा आप लोगों को। नेक्स्ट, हाँ, एजेंडा इक्कीस क्या है, एजेंडा इक्कीस क्या है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो एजेंडा इक्कीस क्या है, देखिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। एजेंडा इक्कीस, देखिए सबसे पहले याद रखें एजेंडा इक्कीस का संबंध पृथ्वी सम्मेलन से होता है, अर्थात यूएनओ के द्वारा, यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा पर्यावरण एवं उसके विकास के मुद्दे पर केंद्रित, यानी यूएनओ के द्वारा पर्यावरण एवं विकास के मुद्दे पर एक बैठक किए गया था, जिसे हम लोग बोलते हैं एजेंडा इक्कीस। ठीक है फ्रेंड्स, इसी हम लोग बोलते हैं, इसमें पृथ्वी सम्मेलन बोलते हैं, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, पृथ्वी सम्मेलन। तो इससे हम लोग पृथ्वी सम्मेलन भी बोलते हैं, यानी कि हम लोग सिंपल वे में बोल सकते हैं एजेंडा इक्कीस को हम पृथ्वी सम्मेलन भी कह सकते हैं। तो आप लोग को मैं बताता हूँ एजेंडा इक्कीस जो है ना, सबसे पहले यानी पृथ्वी सम्मेलन का पहला बैठक जो हुआ था ब्राजील की राजधानी, सॉरी ब्राजील के सबसे बड़े सबसे बड़े शहर रियो डी जेनेरो में हुआ था, यानी रियो डी जेनेरो में हुआ था, रियो डी जेनेरो में हुआ था। अगर फ्रेंड्स ये क्वेश्चन था कब हुआ था, तो याद रखिएगा ना, सबसे पहली बैठक हुआ था उन्नीस सौ बानवे में आया था, यानी पर्यावरण को बचाव के लिए पहली बार आपका एजेंडा इक्कीस का बैठक किया गया था रियो डी जेनेरो में, जो कि ब्राजील का सबसे बड़ा शहर है। वह कब किया गया था, उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। क्लियर है। और इसके साथ साथ याद रखेंगे इसमें कुल एक सौ अठहत्तर देशों ने भाग लिया था। कुल कितना देशों ने भाग लिया था, एक सौ अठहत्तर देशों ने भाग लिया था। क्लियर है, इतना आप लोग इसके बारे में याद कर सकते हैं। अब देखिए इसमें क्वेश्चन अगर आता है, यानी कि एजेंडा इक्कीस के बारे में और भी क्वेश्चन आता है इसका। देखिए ये पहला बैठक तो आप इसका जो बैठक हुआ था एजेंडा इक्कीस को पृथ्वी सम्मेलन बोलते हैं, जिसकी प्रथम बैठक हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, और सेकेंड बैठक हुआ था फ्रेंड्स दो हज़ार दो में जोहान्सबर्ग में हुआ था, साउथ अफ्रीका के। क्लियर है। और तीसरा बैठक हुआ था दो हज़ार बारह में हुआ था, ये भी रियो डी जेनेरो में हुआ था। यानी पहला बैठक रियो डी जेनेरो, दूसरा हुआ था जोहान्सबर्ग, तीसरा हुआ भी रेडियो रियो डी जेनेरो में। क्लियर है।
एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षेस के सिद्धांतों के लिखे। तो फ्रेंड दक्षेस सबसे पहले इसका जो हम लोग बोलते हैं सार्क बोलते हैं, तो आप लोग सार्क के बारे में पढ़े होंगे। देखिए सार्क के बारे में आप लोग लिख सकते हैं, इसे इसे हिंदी में बोलते हैं सार्क ना, सार्क। तो इसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं। इसका स्थापना कब हुआ था? तो 8 दिसंबर 1985 को हुआ था। क्लियर है। आई कहाँ हुआ था? बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हुआ था। क्लियर है। और इसमें उसमें जब ये बना था ना तो उसमें कुल इसमें 7 देश थे। कितना देश थे फ्रेंड्स? 7 थे। लेकिन याद रखेंगे 2007 में, 2007 में इसमें एक और देश शामिल हो गया जिसका नाम था अफगानिस्तान। यानी कि अगर बोलेगा ना सार्क में न्यूनतम देश कौन है तो अफगानिस्तान है। अगर क्वेश्चन आता है सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ है तो इसका हेडक्वार्टर है नेपाल की राजधानी काठमांडू है। कहाँ पे फ्रेंड्स? काठमांडू है। चलिए वेरी गुड। अगर बोले उसमें कुल कितने देश है दाच में, तो दाचेस में कुल सदस्य हैं 8। आठों का ट्रिक मैं लिख देता हूँ। देखिए M B B S पीना, M B B S पीना, एम बी बी एस पीना। अब देखिए मैं ट्रिक से बताता हूँ। सबसे पहले देखिए ये एम से जो होता है मालदीव होता है, ये एम से हो गया मालदीव, बी से बांग्लादेश, बी से भूटान, एस से श्रीलंका, पी से पाकिस्तान, आई से इंडिया, एन से नेपाल, ए से अफगानिस्तान। ये आपका कुल दक्षेस का सदस्य है। क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ता हूँ जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। शीत युद्ध क्या है? तो शीत युद्ध अब तक का तो काफ़ी, यानी देखिए शीत युद्ध कुछ नहीं फ्रेंड्स। देखिए सबसे पहले ये नॉर्थ, यानी कि देखिए मैं अभी जो बताया था सेम वही चीज़ था, यानी कि देखिए मैं जो चित्र से बताया था उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो देखिए शीत युद्ध क्या है, तो देखिए यूएसए तथा यूएसआर के बीच जो उत्पन्न तनाव को ही यूएसएस, देखिए यहाँ पे याद रखें, यानी यूएसए, यूएसए तथा यूएसएसआर, यानी कि यूएसएसआर के बीच में जो तनाव जो उत्पन्न हुआ था, यानी ये दोनों के बीच में जो तनाव उत्पन्न हुआ था ना, इसी के हम लोग, इसी को इसी के बीच को हम लोग बोलते हैं शीत युद्ध। यानी अमेरिका और सोवियत संघ के बीच के जो तनाव जो उत्पन्न हुआ था, या अमेरिका और सोवियत संघ के बीच के तनाव की स्थिति को शीत युद्ध कहते हैं। क्लियर है। अब ये जो स्टार्ट हुआ था इसे याद कर सकते हैं 12 मार्च, यानी जिस दिन से दांडी यात्रा स्टार्ट हुआ था, 12 मार्च 1912 से लेकर चला था ये, बारह सॉरी बारह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से ये प्रारंभ हुआ था। फिर से मैं बताता हूँ, यह जो प्रारंभ हुआ था फ्रेंड्स 12 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रारंभ हुआ था और लास्ट में इसका विघटन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। क्लियर है। तो शीत युद्ध आपका कब से चला था, तो याद कर सकते हैं 12 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे से लेके आपका 12 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे से चला, सॉरी मिस्टेक हो रहा फ्रेंड्स, 12 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से आपका उन्नीस सौ इक्यानवे के तक चला ये, अब तक का सबसे बड़ा युद्ध चला। अब देखिए फाइनली तौर में इसमें विजेता तो कोई नहीं था, लेकिन विजेता के तौर में माना गया अमेरिका को। बोलेगा ना शीत युद्ध में किसे विजेता के रूप में घोषित किया गया था, अमेरिका को। क्लियर है, इतना आप लोग याद कर सकते हैं। क्लियर है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसमें क्वेश्चन बोला ना शीत युद्ध के उत्तरदायी में दो महाशक्तियों के नाम लिखे। तो देखिए अमेरिका वाले जो शक्ति था उसका नाम था नाटो, क्या था फ्रेंड्स, नाटो। और जो यानी कि जो यूएसएसआर था ना, उसका नाम था वार्सा पैक्ट। क्या था? वार्सा पैक्ट। तो नाटो बारे में आप लोगों को मैं बता देता हूँ। देखिए नाटो का जो स्थापना हुआ था ये हुआ था चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। क्लियर है? और जब इसका स्थापना हुआ था ना तो उसमें कुल इसमें बारह देश थे और वर्तमान समय इसमें कुल तीस देश है। और इसका फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organization. NATO एक ऐसा संगठन है, ना, नाटो एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका आर्टिकल नंबर फाइव यानी नाट, नाटो का आर्टिकल नंबर फाइव ये कहता है फ्रेंड्स, अगर अगर नाटो के किसी भी देश पर अगर हमला गलती से कर दिया गया तो वह तीसों देश मिलकर उस देश को मार देंगे, यानी उस पर हमला कर देंगे। ये होता नाटो का फैक्ट, ठीक है। और इसके साथ साथ एक वार्सा पैक्ट था, तो वार्सा का जो वार्सा पैक्ट का जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पचपन में किया गया था यूएसएसआर के द्वारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, शरणार्थी किसे कहते हैं? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो शरणार्थी आप लोग जानते होंगे, आप लोग कहीं भी रहते हैं तो आप लोग देखते हैं शरणार्थी का यूज किया जाता है, इसे इंग्लिश में बोलते हैं रिफ्यूजी। तो फ्रेंड्स ये होता कुछ नहीं है, सिंपल वे में मैं यही बताता हूँ, जो किसी के शरण में रहता है उसे बोलते हैं शरणार्थी। अर्थात कोई किसी के अगर शरण में रह रहे हैं तो उसे बोलते हैं सर, अरे शरणार्थी। या फिर कोई मान लीजिए कि हम लोग किसी के शरण में रहने लगे तो हम लोग क्या कहलाएंगे, शरणार्थी। अब इसे इंग्लिश में रिफ्यूजी भी कहते हैं। और ये दिवस जो मनाते हैं, शरणार्थी दिवस मनाया जाता है बीस मार्च को। क्लियर है? नेक्स्ट, द्विराष्ट्र सिद्धांत क्या है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो द्विराष्ट्र सिद्धांत होता क्या है इसके बारे में जो बताता हूँ सुनते आएगा फ्रेंड्स, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। तो देखिए द्विराष्ट्र सिद्धांत, सबसे पहले अगर क्वेश्चन आता है द्विराष्ट्र सिद्धांत का जनक कौन है, यानी who is the founder of द्विराष्ट्र सिद्धांत, जो भी हो, तो इसका जो फाउंडर फ्रेंड्स मोहम्मद अली जिन्ना है, मोहम्मद अली जिन्ना है। तो मोहम्मद अली जिन्ना को आपका द्विराष्ट्र सिद्धांत का जनक कहा जाता है। क्लियर है? अब देखिए सबसे पहले इसका जो स्टेटमेंट था, हिंदू मुस्लिम एक राष्ट्र नहीं बल्कि दो राष्ट्र है, इसका स्टेटमेंट यही था फ्रेंड्स, हिंदू मुस्लिम एक राष्ट्र नहीं बल्कि दो राष्ट्र है। क्लियर है? अब देखिए इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा भी मैं बता देता हूँ द्विराष्ट्र के बारे में। देखिएगा सबसे पहले ध्यान से इसके बारे में देखिए मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, उन्नीस सौ तीस में द्विराष्ट्र सिद्धांत के बारे में मैं बता रहा हूँ, सुनिएगा ध्यान से। उन्नीस सौ तीस में, यानी कि उन्नीस सौ तीस में फ्रेंड्स, मिस्टर सागर दिक्कत नहीं होना, देखिए उन्नीस सौ तीस में इलाहाबाद में ऑल इंडिया, इलाहाबाद में, इलाहाबाद, इलाहाबाद का नया नाम क्या है, प्रयागराज, ठीक है। तो उन्नीस सौ तीस में इलाहाबाद में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, उस मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग ने इक्कीसवीं बैठक में यह घोषणा किया था कि द्विराष्ट्र सिद्धांत के बारे में मांग किया था, तो उन्नीस सौ तीस में। क्लियर है? इसके अध्यक्षता किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना। क्लियर है ना? यानी कि इसका सिंपल एक ही बात था, हिंदू मुस्लिम एक राष्ट्र नहीं बल्कि दो राष्ट्र है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, बॉम्बे यहाँ तक तो हो गया, आप लोग लिख सकते हैं। अब कुछ क्वेश्चन है जो मैं शॉर्टकट बताने का प्रयास करूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम हो रहा, तो केवल डिस्कस कुछ कुछ कर दूंगा फ्रेंड्स, आप लोग देख लेंगे। ग्रुप सी, तो पहला क्वेश्चन ये बोला बॉम्बे योजना क्या है? तो बॉम्बे योजना काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए आप लोग फ्रेंड्स, आप लोग याद रखेंगे, देखिए बॉम्बे योजना सबसे पहले इस योजना का प्रारंभ जो हुआ था उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था। देखिए उन्नीस सौ चौवालीस में मुंबई के आठ, उन्नीस सौ चौवालीस में मुंबई के आठ उद्योगपतियों ने, मुंबई के आठ उद्योगपतियों ने पंद्रह वर्षीय पंद्रह वर्षीय पूंजीवादी योजना पेश की, जिसे बॉम्बे योजना कहते हैं। सिंपल में याद रखिए, बॉम्बे योजना का संबंध मुंबई से है, जिसमें मुंबई के आठ उद्योगपतियों ने पंद्रह वर्षीय पूंजीवादी योजना पेश किया, जिसे बॉम्बे योजना कहते हैं। क्लियर है? इतना आप लोग लिख सकते हैं। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था। और बाकी बुक से Study कर लेंगे फ्रेंड्स। आसियान के चार मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आसियान के मैं पिछले बार में बता दिया था। पंचशील समझौता क्या है? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। तो पंचशील, तो पंच यानी देखिए, देखिए पंच यानी होता है पाँच। तो भारत और चीन के बीच में, भारत और चीन के बीच में एक बैठक हुआ था। देखिए मैं बताता हूँ फ्रेंड्स, इसके बारे में पूरे डिटेल से सुनते रहिएगा। पंचशील सिद्धांत के सबसे पहले जनक, अगर क्वेश्चन आता है पंचशील सिद्धांत के जनक कौन है, तो पंचशील सिद्धांत के जनक जो होता है वह पंडित जवाहरलाल नेहरू होते हैं, यानी जे एल नेहरू का कहते हैं, ठीक है। अगर बोलेगा इसकी बैठक कब हुआ था, तो फ्रेंड्स इसकी बैठक जो था उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। क्लियर है। अगर बोले कहाँ पे हुआ था, तो फ्रेंड्स आप लोग याद कर सकते हैं उनतीस मार्च, उनतीस मार्च उन्नीस सौ चौवन में पंचशील का पहला बैठक हुआ था, भारत की राजधानी नई दिल्ली, दिल्ली में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? दिल्ली में हुआ था। अब ये क्यों हुआ था? तो तिब्बत को लेकर एक समझौता हुआ था जो भारत और चीन के बीच में हुआ था। तिब्बत को लेकर एक समझौता हुआ था जो भारत और चीन के बीच में हुआ था, इसे ही बोलते हैं पंचशील समझौता। क्लियर है। तो पंचशील समझौता उनतीस मार्च, सॉरी उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हुआ था, जो कि तिब्बत को लेकर एक समझौता हुआ था भारत और चीन के बीच में, इसे ही बोलते हैं पंचशील समझौता। अब देखिए अगर क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स कि पंचशील शब्द कहाँ से लिया गया, तो पंचशील शब्द जो है ना वह प्राचीन भारत के बौद्ध अभिलेखों से लिया गया। पंचशील जो शब्द है ना बौद्ध अभिलेखों से लिया गया, ये भी आप लोग याद कर सकते हैं। पंचशील शब्द जो है ना भारत के प्राचीन बौद्ध अभिलेखों से लिया गया। क्लियर है। अब इसके बारे में मैं बता दिया हूँ, ठीक है। इसी में यह नारा दिया गया था भारत चीन भाई भाई, भारत चीन भाई भाई। इसी के बीच में क्या हुआ था ना, दलाई लामा आके उत्तराखंड में बस गए थे किसी कारणवश ना, तो उसी के समय फिर क्या किया था ना, ये अपने दावा को तोड़ते हुए उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पे हमला कर दिया था। इस वजह से भारत चीन उन्नीस सौ बासठ में लड़ाई हो गया था। क्लियर है, युद्ध हुआ था। अब क्वेश्चन नेक्स्ट क्या बोल रहा, देखिए वैश्वीकरण क्या है, तो आप लोग लिख सकते हैं विभिन्न देशों के बीच एकीकरण की प्रक्रिया वैश्वीकरण कहलाता है, ठीक है। अब वैश्वीकरण के गुण और उद्देश्य, तो फ्रेंड्स इसे आप लोग याद कर लेंगे, पढ़ लेंगे। जैसे देखिए वैश्वीकरण बहुत सारे देशों से हम लोग आयात निर्यात करते हैं तो काफ़ी फायदा होता है, इससे हम लोग को संचार में वृद्धि होता है, हम लोग शिक्षा का स्तर को बढ़ाते हैं, प्रौद्योगिकी को बढ़ाते हैं, इस प्रकार आप लोग लिख सकते हैं। क्लियर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट और सबसे लास्ट क्वेश्चन जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसके बारे में पूरा डिटेल बताने जा रहा हूँ। मंडल आयोग की सिफारिश के बारे में वर्णन करें, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, काफ़ी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले फ्रेंड्स मंडल, मंडल आयोग, आयोग अगर वो बनता तो किसी के नाम से, तो ये जो है ना मंडल आयोग का फुल फॉर्म मैं बताता हूँ। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म नाम है देखिए बीपी मंडल, इसको बोलते हैं बीपी मंडल। अब अगर क्वेश्चन है बीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो क्या लिखेंगे आप लोग, कुछ नहीं करना, मेरा वीडियो को याद कर लीजिएगा। बीस होता है फ्रेंड्स बिंदेश्वरी, मैं लिख देता हूँ, बीस होता है फ्रेंड्स बिंदेश्वरी, और देखिए पी से क्या होता है आप लोग बता सकते हैं, प्रसाद, बिल्कुल सही। यानी कि देखिए बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल के आयोग की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था जिसे बोलते हैं बिंदे सॉरी बीपी मंडल आयोग या फिर मंडल आयोग। क्लियर है। अब देखिए सबसे पहले ये होता क्या है मैं बता रहा हूँ, सुनते जाइएगा आप लोग, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। देखिएगा सबसे पहले सुनिएगा, सामाजिक और सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति जानने के लिए, सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति जानने के लिए 20 दिसंबर, याद रखेंगे डेट, 20 दिसंबर 1978 को तत्कालीन प्रधानमंत्री, यानी उस समय का प्रधानमंत्री कौन थे, मोरारजी देसाई, जो कि जनता दल से थे। मोरारजी देसाई मोरारजी देसाई की सरकार में बिहार के पूर्व सीएम बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में छह सदस्यीय पिछड़ा वर्ग आयोग की गठन किया गया। यह मंडल आयोग के नाम से जाना जाता है। क्लियर है। यानी कि मंडल आयोग एक ऐसा आयोग है जिसकी स्थापना 20 दिसंबर उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री जेपी सॉरी मोरारजी देसाई के समय में हुआ था। और उसी समय में पूर्व बिहार के पूर्व सीएम बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में छह सदस्यीय पिछड़ा वर्ग आयोग गठन किया गया था। ठीक है, किसके लिए था? सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए। इसे हम लोग बोलते हैं मंडल आयोग। क्लियर है। अब देखिए, अब मैं एक्स्ट्रा बारे में कुछ बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आप लोग याद रखिएगा, भारत के संविधान के अनुच्छेद, भारत के संविधान के अनुच्छेद 340, भारत के अनुच्छेद 340 यानी आर्टिकल नंबर 340 का पालन करते हुए प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का पहली बार जो गठन किया गया था, ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स, भारत के संविधान के आठ के अनुच्छेद नंबर एक सौ तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस का पालन करते हुए प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग, मैं लिख देता हूँ, प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का जो गठन हुआ था वह 29 जनवरी, याद रखेंगे फ्रेंड्स, 29 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को काका काले कालेलकर की अध्यक्षता में राष्ट्रपति के आदेश से किया गया था। यह प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग 1955 या काका कालेलकर आयोग के रूप में भी जाना जाता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं पूरा बताने का प्रयास किया हूँ। फिर से मैं बता देता हूँ मंडल आयोग क्या है। तो मंडल आयोग बीपी मंडल की अध्यक्षता में सामाजिक और शैक्षिक शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति जानने के लिए या उसको बढ़ावा देने के लिए एक गठ, आयोग का गठन किया गया था जिसे बोलते हैं मंडल आयोग। क्लियर है। ओबीसी के छूट के लिए 27% था। क्लियर है। ये वैसे 2008 में फाइनली तौर पे हाईकोर्ट के द्वारा मांगा गया था। आर्टिकल नंबर बोले किस तहत छूट देता है, तो आर्टिकल नंबर 340 के तहत आप लोग का ये जो होता है पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन, सॉरी पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था। क्लियर है। तो फ्रेंड्स मैं पूरे बताने का प्रयास किया हूँ, देख सकते हैं आप लोग जितना क्वेश्चन था, और आप लोग बुक से Study कर लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और भी वर्ड्स आप लोग को गेनिंग पावर बढ़ जाएंगे, तो आप लोग बुक का Study कीजिए और कुछ कुछ टर्म के लिए वीडियो देख लीजिए, काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। तो चलिए thank you so much, please share on your friends this video. चलिए thank you so much, best of luck.